लोग सबा चुनाओं दोजार चौबीस के नतीजे आने के बाद से भारती जंता पार्टी और उसके सहयोगी दल हार की समिच्छा कर रही हैं एंडिये को उतर प्रदेश में लक्ष के मुताबिक सीटे नहीं मिली एंडिये सूची में दूसरे नमबर का गठबंदन दल रहा है वहीं एंडिये की सहयोगी दल अपना दल एस पार्टी को भी लोग सबा चुनाओं में एक सीट का नुकसान उठाना पड़ा इसी करम में एक सीट पर जीत दर्ज हुई इसको लेकर अपना दल सोनेलाल के राश्टिय सची मुन्नर प्रजापती की उर से एक पत्र जारी किया गया है मुन्नर प्रजापती ने पत्र के जरिये बताया कि पार्टी की मंचो सहींत उतर प्रदेश और मद्यपरदेश से जुड़े सभी प्रदेश शेत्र जिला और विधान सबाइस तरीय कार्णी को तत्काल प्रभाव से भंग किया जाता है उन्होंने कहा कि सभी कार्णी भंग करने की कारवाई अपना दल ऐसकी राश्टिये अध्यक्ष अनुप्रिया पटेल के निर्देश पर किया जा रहा है आपको बदा रिंकी कॉल ने रॉबर्ट गंड सीट पर चुनाव लड़ा था इसमें जैसे जैसे करके अनुप्रिया पटेल मिर्जपूर सीट से जीत दर्श कर पाई जबकि सोन भदर की रॉबर्ट गंड सीट से रिंकी कॉल चुनाव हार गई वहें चुनाव के बाद पाटी ने पूर्वसान सद पकोडी लाल कॉल को कारण बताओ नोटिस जारी किया था पकोडी लाल पर चुनाव के दौरान पाटीयों में द्वार रिंकी कॉल के खिलाफ बिपक्षी कैंडिडीट के पक्ष में परचार करने का आरूप लगा है लोग सबाच चुनाव के दौरान जिस तरीके से अनुप्रिया पटेल ने कड़े शब्दों में राजा भाया की अलोचना की थी और उन पर हमला बोला था जाहिर से बात है इसका खामियाजा अपना दल एस सहीते अंडिये के तमाम उन पार्टियों को भुगतना पड़ा ज देश और दुनिया की तमाम खबरों के लिए बने रहने एक्षिन अन पॉलिटिकल बाइट के साथ